अपराधी एवं माफियाओं की कमर तोड़ने में barabanki Police ने अव्वल स्थान हासिल किया है और इस बात की पुष्टि बाराबंकी पहुंचे एडीजी जोन lucknow बृजभूषण शर्मा ने की है। barabanki Police अपराधियों एवं माफियाओं पर लगातार बड़ी कार्रवाई कर रही है और इस कार्रवाई को करते हुए barabanki Police ने लगभग एक अरब तिरसठ करोड़ से ज्यादा की संपत्ति की सीज की कार्रवाई की है। आज बाराबंकी में फिर एक बड़ी कुर्की की कार्रवाई हुई है और इस कुर्की की कीमत लगभग दो करोड़ से ज्यादा रुपए की अंदाजी जा रही है। हालांकि बाराबंकी में तमाम कुर्की की कार्रवाइयां हो चुकी हैं, लेकिन आज की कुर्की की कार्रवाई कुछ विशेष हो जाती है क्योंकि ये मामला विद्युत विभाग के नटवरलालों के खेल से संबंधित है। जी सही सुना आपने, बाराबंकी में विद्युत विभाग के एक नटवरलाल कर्मचारी ने ऐसा खेल खेला कि जिसके बाद उसके ऊपर गैंगस्टर एक्ट में मुकदमा दर्ज हुआ। barabanki Police और प्रशासन ने संयुक्त रूप से मुनादी कराते हुए ये पूरी कार्रवाई की है और किस प्रकार का यह मामला था, किस प्रकार की ये कुर्की की कार्रवाई थी, इसके बारे में बाराबंकी के एडिशनल एसपी उत्तरी पूर्णेंदु सिंह क्या कह रहे हैं, आइए डालते हैं इस पर पूरी नजर। इसके साथ ही आप आज देखेंगे कि किस प्रकार से मुनादी कराकर कुर्की की कार्रवाई की जाती है। जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए the camera one triple nine.
वाद संख्या छत्तीस तीस बटा दो हजार बाईस सरकार बनाम रजनीश कुमार अंतर्गत धारा चौदह एक उत्तर प्रदेश गिरोहबंद एवं असामाजिक क्रियाकलाप निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में दिनांक दस ग्यारह दो हजार बाईस को जिलाधिकारी न्यायालय जिलाधिकारी द्वारा पारित आदेश के अनुपालन में आज दिनांक सोलह ग्यारह दो हजार बाईस को प्लाट नंबर एक सौ तिरासी पर इक्कीस सौ वर्ग फीट पर निर्मित तीन मंजिला मकान स्थित ग्राम बड़ेल रजनीश कुमार गैंगस्टर एक्ट के खिलाफ के अंतर्गत जिसके विरुद्ध कार्रवाई की गई है, उसका यह मकान विधिक रूप से कब्जे में लिया गया।
उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले में बिजली विभाग के नटवरलाल पूर्व लेखाकार का मकान और दो कार को आज पुलिस प्रशासन ने कुर्क कर लिया। इस पूर्व लेखाकार ने अपने कार्यालय सहायक के साथ फर्जी रसीद के सहारे बिजली विभाग को करोड़ों रुपए का चूना लगाया था। दरअसल बिजली विभाग में जालसाजी कर विभाग का करोड़ों रुपए का राजस्व उड़ाने वाले इन दोनों आरोपियों को बर्खास्त कर साल 2018 में गबन और इसी साल जून में गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा लिखाया गया था, जिसके बाद जिलाधिकारी अविनाश कुमार ने आरोपी पूर्व लेखाकार की एक करोड़ से ज्यादा की कीमत की संपत्ति को कुर्क करने का आदेश जारी किया, जिस पर आज बाराबंकी पुलिस प्रशासन ने गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह एक के तहत कुर्की की कार्रवाई की है।
सरकारी संस्थाओं में व्याप्त भ्रष्टाचार के विरुद्ध कार्रवाई करते हुए आज जनपद बाराबंकी में एक पावर कॉरपोरेशन के रिटायर्ड और बर्खास्त किए गए अकाउंटेंट के विरुद्ध गैंगस्टर का मुकदमा कायम किया गया था, जिसमें उसके घर की आज कुर्की की गई है। भ्रष्टाचार द्वारा कमाए गए धन से निर्मित इस मकान की कीमत एक करोड़ से अधिक पाई गई और उसको आज चौदह एक के तहत कुर्क कर लिया गया है और इसके अन्य संपत्तियों का पता लगाया जा रहा है। इसके द्वारा जो दो कारें खरीदी गई थी उन कारों को भी कुर्क कर लिया गया है। अन्य संपत्तियों का पता लगाकर शीघ्र ही उनको भी चौदह एक के तहत कुर्क किया जाएगा।
पूरा मामला बाराबंकी की फतेहपुर डिवीजन के तत्कालीन अधिशासी अभियंता रणजीत सिंह कनौजिया ने 30 अक्टूबर 2018 को थाना फतेहपुर में एक मुकदमा लिखाया था, जिसमें फतेहपुर कार्यालय में कार्यरत कोतवाली नगर के मोहल्ला लखपेड़ा बाग निवासी लेखाकार रजनीश कुमार और लखनऊ के अलीगंज निवासी कार्यालय सहायक सर्वेश कुमार चौधरी को नामजद किया गया था। इन दोनों नटवरलालों को गबन और जालसाजी का आरोपी भी बनाया गया था। दोनों पर आरोप है कि इन्होंने मिलकर आठ रसीद बुक को गायब कर दिया। उस एक रसीद बुक में पचास रसीद थी, जिसे इन दोनों ने कर्मचारियों को निर्गत दिखाकर उन्हें वापस जमा भी कर दिया। इसके बदले फर्जी रसीद छपवाकर करोड़ों रुपए की वसूली कर रुपए का गबन कर लिया। वहीं इस मामले का राजफाश होने पर दोनों के खिलाफ आला अधिकारियों ने बर्खास्तगी की कार्रवाई की और मुकदमा दर्ज कराया। विभाग ने छानबीन के बाद 245 रसीद भी बरामद की, जिसमें एक करोड़ बारह लाख तीस हजार रुपए का हिसाब मिलता था, जबकि 155 सीटों का पता ही नहीं चल सका। इस पूरे मामले को लेकर फतेहपुर कोतवाल अनिल कुमार पांडे ने 19 जून 2022 को रजनीश और सर्वेश कुमार चौधरी पर गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा लिखाया, जिसके बाद गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह एक के तहत पुलिस ने दोनों की वह संपत्ति चिन्हित करना शुरू किया, जिसके बाद गैंगस्टर एक्ट की धारा के तहत पुलिस ने दोनों की संपत्ति चिन्हित करना शुरू किया, जो इस अपराध से अर्जित की गई थी। बाराबंकी के एएसपी नॉर्थ पूर्णेंदु सिंह ने बताया कि पुलिस ने रजनीश का मकान और कार समेत बाकी चीजों को चिन्हित किया था। तो आपने देखा कि barabanki police ने किस प्रकार से एक बड़ी कुर्की की कार्रवाई की है और कुर्की ही नहीं, सबसे बड़ी बात यह है कि अव्वल स्थान भी हासिल किया है। एक करोड़ तिरसठ लाख से ज्यादा की सीज की कार्रवाई जो barabanki police ने की है, ये कहीं ना कहीं इस बात की पुष्टि करता है कि barabanki police जिस प्रकार से कार्य कर रही है वो योगी सरकार के निर्देशों का पूर्णतया शत प्रतिशत अनुपालन कर रही है और कहीं ना कहीं अपराधी और माफियाओं की कमर तोड़ी जा रही है। जनपद बाराबंकी से द कैमरा वन ट्रिपल नाइन के लिए सहयोगी सरदार परमजीत सिंह बाबा के साथ मैं नितेश मिश्रा।